दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी की तीसरी बार सरकार बन गई है। नायब सिंह सैनी कल हरियाणा के भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ लेंगे। यानी कि हरियाणा के अंदर भारतीय जनता पार्टी का अब पंद्रह साल का राज का जो स्वप्न जिसे कह सकते हैं, क्योंकि आज तक हरियाणा के अंदर किसी भी पार्टी की हैट्रिक नहीं बनी, किसी भी पार्टी की लगातार तीन बार सरकार नहीं बनी। और अगर कहें तो भारतीय जनता पार्टी को ये सौभाग्य मिल गया या फिर हरियाणा भारतीय जनता पार्टी को ऐसा रास आया कि ये BJP की एक तीसरी देश के अंदर तीसरी प्रयोगशाला बन गया। मैं अपने कई वीडियोस में कहता रहा हूं कि जिस प्रकार से गुजरात के अंदर लंबा समय हो गया, लगभग ढाई दशक, मध्य प्रदेश के अंदर दो दशक से ज़्यादा हो गए BJP की सरकार चलते हुए, और अब हरियाणा भी उसी कैटेगरी में लगभग लगभग जाता जा रहा है। अब तीसरी बार सरकार बनने के बाद तमाम चिंतन मंथन लोगों के बीच है कि भारतीय जनता पार्टी का तीसरी बार का जो शासन आया, तीसरी बार सरकार बनी। देखिए, हर बात के कोई सूत्रधार हुआ करते हैं। जब भी कोई प्लानिंग होती है तो फिर उसकी योजना करने वाले लोगों के सिर सेहरा सजा करता है। बताया जाता है कि इन लोगों की मेहनत, जैसे आज अमित शाह जी थे, अमित शाह आए हुए थे आज नायब सिंह सैनी को जब नेता चुना गया विधायक दल का, तो केंद्रीय पर्यवेक्षक के तौर पर मुख्य रूप से अमित शाह उसमें मौजूद थे। और अमित शाह ने अपने संबोधन के अंदर हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री और वर्तमान में केंद्र सरकार के भारी भरकम डिपार्टमेंट्स के मिनिस्टर मनोहर लाल को इसका श्रेय दिया, औरों को भी दिया, सतीश पूनिया को भी दिया, विप्लव कुमार देव को भी दिया, धर्मेंद्र प्रधान को भी दिया और इनके साथ साथ सुरेंद्र नागर को भी दिया। नायब सिंह सैनी की पीठ भी थपथपाई, मोहनलाल बड़ौली को भी गर्मजोशी के साथ हाथ मिला करके उनका भी एक तरह से हौसला बढ़ाया। लेकिन जब वो विधायक दल की बैठक के अंदर अपना संबोधन दे रहे थे तो उन्होंने कहा कि मनोहर लाल की जो साढ़े नौ साल की सरकार थी, उन्होंने कहा कि मनोहर लाल की साढ़े नौ साल की सरकार जो करप्शन फ्री, भ्रष्टाचार मुक्त, इसके साथ साथ उन्होंने मनोहर लाल की कई नीतियों को और कई कार्यक्रमों को दोहराया। और इस वीडियो में मैं भी आपके साथ मौजूद हूं एक उसी मुद्दे को लेकर, और या मैं कहूं कि मैं आपको बताने चला हूं उस सूत्रधार की कहानी जो हरियाणा के अंदर BJP की हैट्रिक सरकार बनवाने के अंदर बड़ी कारगर साबित हुई। आपको पार्श्व में जाना होगा पहले। वर्ष 2014 जब देश के अंदर मोदी लहर थी और मोदी लहर पर सवार होकर के पहली बार केंद्र के अंदर भारतीय जनता पार्टी की पूर्ण बहुमत की सरकार बनी। केंद्र में सरकार बनने के बाद नजरें हरियाणा पर थी और हरियाणा का उस समय पूरे तरह से आप कहें तो ओवरऑल इंचार्ज जो काम संभाला हुआ था वो अमित शाह ने संभाला हुआ था। महेंद्रगढ़ में रैली हुई थी जिसके अंदर तमाम विपक्षी पार्टियों के लगभग 50 से ज़्यादा नेता BJP में ज्वाइन हुए थे। और उसके बाद में 2014 में विधानसभा चुनाव हुआ और विधानसभा चुनाव के अंदर भारतीय जनता पार्टी को क्लियर मेजोरिटी मिली। जब चुनाव चल रहा था 2014 का और जब BJP को मेजोरिटी मिली तो नाम चलता था कि मुख्यमंत्री कौन, और मुख्यमंत्री के चेहरे के रूप में नाम सामने आया मनोहर लाल का। जो राजनीति में रुचि रखते हैं वो भी और जिनको थोड़ा सा कम जानकारी रखते हैं वो भी, वो सभी जानते हैं कि मनोहर लाल हरियाणा की राजनीति में कोई नया किरदार नहीं थे। उन्नीस सौ छियानवे की चौधरी बंसीलाल की सरकार जब हरियाणा के अंदर अस्तित्व में आई तो उस दौरान में मनोहर लाल हरियाणा के संगठन मंत्री हुआ करते थे। और जब कहीं ऐसा लगा कि भारतीय जनता पार्टी के हितों पर कुठाराघात हो रहा है तो फिर मनोहर लाल ही पहले वो शख्स थे जिन्होंने चौधरी बंसीलाल की सरकार को, यानी कि हविपा भाजपा गठबंधन की सरकार को किनारे लगाने की योजना पर काम करना शुरू किया। उस समय से ही मनोहर लाल हरियाणा की राजनीति में पूरी तरह सक्रिय थे। उसके बाद हरियाणा के और सहित कई राज्यों के प्रभारी भी रहे, संगठन मंत्री भी रहे और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और भारतीय जनता पार्टी के जो बीच सेतु का काम करता है मनोहर लाल, उस सेतु का काम भी करते रहे। 2014 में जब बात चली मुख्यमंत्री कौन, तो मैंने बताया आपको कि मनोहर लाल पर नजरें गई और मनोहर लाल हरियाणा के मुख्यमंत्री हुए। मनोहर लाल का मुख्यमंत्री बनना दोस्तों हरियाणा के अंदर ऐसी बहुत सी ताकतें थी जिनको रास नहीं आया था। वो ताकतें भारतीय जनता पार्टी में भी थी और वो ताकतें विपक्ष के अंदर भी थी। जिस प्रकार उस समय का आंदोलन चला और उस आंदोलन पर जिस प्रकार से सफलतापूर्वक मनोहर लाल ने उस आंदोलन को शांत करने की भूमिका निभाई, हालांकि कुछ ना कुछ विरोधाभास रहे, कुछ बात चली, लेकिन उस आंदोलन के बाद जो मनोहर लाल ने हरियाणा एक हरियाणवी एक का नारा दिया, हरियाणा एक हरियाणवी एक का संदेश दिया, उस संदेश में मानो पूरा हरियाणा एक सूत्र में बनता चला गया। पांच साल सरकार चली और उस पांच साल की सरकार के अंदर तमाम छोटे बड़े कई फैसले हुए, लेकिन सबसे प्रमुख था हरियाणा सरकार की ट्रांसफर पॉलिसी और हरियाणा की बिना पर्ची बिना खर्ची की नौकरी, यानी कि नौकरियों के अंदर जिस प्रकार से पारदर्शिता आई। मैं आपको बताता चलूं या जोड़ना चाहूंगा एक बात पर इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले। पलवल के अंदर एक युवक लाइब्रेरी चलाते हैं जिसके अंदर स्टूडेंट्स जाकर पढ़ते हैं। वो मुझे आज से लगभग तीन महीने पहले, दो ढाई तीन महीने पहले मिले थे, चुनाव से, लोकसभा चुनाव के बाद और विधानसभा चुनाव की घोषणा होने से कुछ दिन पहले। तो मैं इनसे पूछ रहा था कि लाइब्रेरी कैसी चल रही है।
तो उन्होंने बताया कि लाइब्रेरी में आजकल स्टूडेंट्स कम आने शुरू हो गए हैं। लोगों को लगता है कि सरकार बदलेगी तो फिर जब बदलेगी तो ये जो मनोहर लाल जी की जो बिना पर्ची बिना खर्ची और योग्यता और बिना क्षेत्रवाद, बिना जातिवाद, बिना भाई भतीजावाद और बिना पर्ची खर्चीवाद के नौकरियां मिलने का जो चलन शुरू हुआ, ये बंद हो जाएगा। आज वो मुझे युवक फिर मिले पलवल के अंदर ही। मैं निकल रहा था तो किठवाड़ी चौक के पास मुझे मिले और मैंने उनसे पूछा कि आपकी लाइब्रेरी कैसी चल रही है, तो कहने लगे कि पिछले छः दिन से लाइब्रेरी में वापस रौनक आ गई है। ये विश्वास हुआ करता है दोस्तों, ये लोगों के बीच एक संदेश होता है और ये मनोहर लाल ये संदेश देने में कामयाब हुए थे, खासकर युवा पीढ़ी को, कि नौकरियां तो योग्यता के आधार पर मिलेंगी, जो पढ़ेगा वही बढ़ेगा, जो कुशाग्र होगा, जिसके अंदर फैक्ट्स होंगे, जिसके अंदर योग्यता होगी, उसको नौकरी मिलेगी और उसके लिए उनको कहीं घूमने की जरूरत नहीं है। मैं आपको इसलिए इस बात को जोड़ना चाह रहा था कि ये 2024 के चुनाव का एक फलसफा था। वापस आता हूं आपके साथ, 2019 का चुनाव हुआ और 2019 के चुनाव का जो मुख्य नारा था वो चला हरियाणा एक हरियाणवी एक नंबर एक, और नंबर दो पर चला बिना पर्ची बिना खर्ची की नौकरी। 2019 के चुनाव के अंदर जनता ने इसको भी अंगीकार किया। हालांकि पूर्ण बहुमत तो नहीं मिला, लेकिन भारतीय जनता पार्टी बड़े मैंडेट के साथ आई, 40 सीटें मिली और इसके साथ में इंडिपेंडेंट और जेजेपी के समर्थन से सरकार चली। मनोहर लाल फिर मुख्यमंत्री हुए और फिर शुरू हो गया वही वाला सिलसिला। तमाम पोर्टल उस दूसरी मनोहर पार्ट टू की सरकार जो बनी उसके अंदर तमाम ऐसे पोर्टल जिससे कि करप्शन पर रोक लगे, जिससे कि भ्रष्टाचार पर रोक लगे। राशनिंग के मामले को अगर आप देखें तो राशन प्रणाली कुछ ऐसी हो चुकी थी पिछले समय में जिससे कि आम व्यक्तित्व को, आम आदमी को, गरीब आदमी को जिसकी नीड होती थी उस तक राशन पहुंचता नहीं था। लेकिन परिवार पहचान पत्र ऐसा पोर्टल रहा, भले ही उसको कांग्रेस के लोगों ने परिवार पड़ताल पत्र के नाम से या परिवार प्रताड़ना पत्र का नाम तक दिया, लेकिन चुनाव परिणाम बताते हैं 2024 के, जिसके अंदर कि 2014 और 2019 दोनों से अधिक बड़ा मैंडेट मिला भारतीय जनता पार्टी को। 2014 में BJP को सैंतालीस विधायक मिले थे, 2019 में वो 40 रह गए, लेकिन 2024 में वो विधायक 48 हो गए। इसलिए मैं आपसे कह रहा था कि किरदार हुआ करते हैं, सूत्रधार हुआ करते हैं। अमित शाह ने बता दिया कि मनोहर लाल वो किरदार हैं जिन्होंने हरियाणा के अंदर भारतीय जनता पार्टी की सत्ता व्यवस्था और इसके साथ साथ विकास की जो रफ्तार हुई उसको गति देने वाले और भारतीय जनता पार्टी को नया आयाम देने में उनकी योजनाएं, उनकी क्रियाकलाप सब लोगों के बीच रास आए। जो मैं आपको बता रहा था कि हरियाणा की नंबर एक, उनकी हरियाणा एक हरियाणवी एक, और नंबर दो बिना पर्ची बिना खर्ची की सरकार, नंबर तीन करप्शन फ्री, भ्रष्टाचार मुक्त।
हो सकता है कि कोई व्यक्तित्व, आज नायब सिंह सैनी हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने एक संदेश दिया कि अगर किसी को कोई परेशानी है मेरे दरवाजे पर आ जाए, लेकिन मनोहर लाल का यह संदेश था कि आपको कोई परेशानी होने ही नहीं दूंगा, आपकी परेशानी आपके वहीं निपटा दी जाएगी। ये सभी का अपना कार्य करने का तरीका होता है। तो जब मैं आपको बता रहा था सूत्रधार वाली बात, 2024 का चुनाव शुरू हुआ और 2024 के चुनाव से पहले मनोहर लाल जी को हरियाणा से लेकर के और सेंट्रल गवर्नमेंट में ले जाया गया। लोकसभा का चुनाव लड़े, लोकसभा का चुनाव लड़के वो सांसद बने करनाल से और मोदी पार्ट थ्री की सरकार के अंदर वो पावर मिनिस्टर और शहरी विकास मंत्रालय उनको मिला। विपक्ष के लोगों ने खासकर और जो प्रोस्पेक्शन बनाने वाले लोगों ने प्रचार चलाया कि मनोहर लाल की पॉलिसियां, मनोहर लाल के कार्यक्रम, मनोहर लाल की नीतियां ये रास नहीं आई और इसलिए चेहरा बदला गया। लेकिन जहां तक मैंने भारतीय जनता पार्टी की राजनीति को देखा, उसके अंदर एक चीज़ देखी है। भारतीय जनता पार्टी की राजनीति के अंदर एक ऐसा एक, मैं आपको क्या उसका शब्द कह सकते हैं कि उसके अंदर पारखी जो कहा जाता है कि किस समय किसकी कहाँ जरूरत है उसको वहाँ एडजस्ट किया जाता है। मनोहर लाल सेंट्रल गवर्नमेंट में गए और उनके पास हरियाणा का पूरा दारोमदार रहा। हरियाणा विधानसभा का चुनाव टिकट वितरण से लेकर के और चुनाव परिणाम तक मनोहर लाल, और आज फिर जब सरकार विधायक दल का नेता चुना जाना और उसके बाद कल जब सरकार बन रही है, सबका बीच का दौर, आज जब राज्यपाल के पास गए तो नायब सिंह सैनी के साथ अमित शाह भी थे और manohar lal khattar भी थे। यानी कि एक सूत्रधार वाली बात जो चली वो सामने रख करके और उसको अंजाम तक पहुंचाने वाली बात। एक महत्वपूर्ण बात और रह जाती है दोस्तों कि हरियाणा के अंदर मनोहर लाल अपने भाषणों में कई बार कहा करते थे कि जो ये सफेद कुर्ते हैं इनको खूंटियों पर टंगवा देंगे। इसका कई लोगों ने गलत अंदाज भी लगाया, लेकिन जो फैक्ट्स था, जो तथ्य थे, उसके पीछे ये बात हुआ करती थी कि ठुल्लेदारी और चौधर वाली प्रथा हरियाणा के अंदर अब चलेगी नहीं। जो ठुल्लेदारी की प्रथा होती है, जो चौधर वाली प्रथा हो जाती है, या फिर कहा जाता है कि भाई ये मुकदम है, ये ठोंडा है, थाना कचहरी कोर्ट उनके अंदर चलता है, तो वो प्रथाएं भी बंद हुई। और इसका मगर मैं कह दूं कि आम आदमी को जब 2024 का चुनाव चल रहा था तो हमने भी कई बार कहा कि ऐसा लगता है कि जैसे हरियाणा के अंदर कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है। कुछ लोगों का हमसे विरोधाभास भी था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का जो वोटर, साइलेंट वोटर था, जो जो मैं आपको बता रहा हूं, बिना पर्ची बिना खर्ची, इसके साथ साथ करप्शन फ्री, इसके साथ साथ थाना कोर्ट कचहरी के अंदर जो आम आदमी की सुनवाई, जिसके अंदर की ये ठोंडा ठुल्लेदारी दलाली प्रथाएं ये जो बंद हुई, इसका भी लोगों को मान ले तो जो आम आदमी है, जो अंतिम पायदान पर खड़ा व्यक्ति है, उसको लगा कि अब सरकारों के बीच में हमारी कोई सुनने वाला है। यानी कि ऐसा संदेश गया कि अगर आपके बीच में कोई बिचौलिया नहीं है तो भी आपकी बात सीधे पहुंचेगी। बिचौलिए से बात तो पहुंचती है कमीशन के साथ, लेकिन जब सीधे बात पहुंचती है तो फिर वो ऐसी तूती बन जाती है जो नक्कार खाने के अंदर हड़बड़ी पैदा कर दे। और ये सारी बातें थी, ये सारे जो सूत्र थे, अगर मैं ये कह दूं कि जो भारतीय जनता पार्टी की हरियाणा में हैट्रिक की सरकार बनी, इसके जो मैं आपको सूत्रधार बता रहा हूं, अगर आप इसकी कैलकुलेशन कर लें तो इनके प्रमुख सूत्रधारों के अंदर साढ़े नौ साल का वो शासन व्यवस्था। एक चीज और आप महत्वपूर्ण ले सकते हैं कि हरियाणा के अंदर चौधर और परिवारवाद की बात बहुत चला करती थी, आप समझ सकते हैं। लेकिन ये परिवारवाद और ये चौधर, इनको भी अगर कहे कोई ठिकाने लगाने वाली बात चली तो उसके पीछे भी बड़ा किरदार मनोहर लाल का रहा। मनोहर लाल अपने संबोधन में कहा करते थे कि सीधे बात करें और सीधे काम होगा। आम वो सूत्र थे जिसने कि भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश के अंदर हैट्रिक बनाने की बात चल दी। और ये मैं आपसे इसलिए दोहरा रहा हूं कि आज इस बात को अमित शाह ने हरियाणा भारतीय जनता पार्टी के विधायक दल की बैठक के अंदर सीधे सीधे खुद कह दिया। आज हरियाणा की राजनीति में अगर देखें तो आप 48 सदस्य देख लें भारतीय जनता पार्टी के 48 विधायक, आप सैंतीस विधायक देख लें कांग्रेस के, तो आपको ऐसा लगेगा कि जैसे हरियाणा के अंदर आम व्यक्ति का, आम आदमी का राजनीति के अंदर रुतबा बढ़ा है, औरा बढ़ा है। ऐसे बहुत से आपको विधायक दिखेंगे कि जो बिल्कुल सामान्य घरों से निकल करके और सत्ता के गलियारे तक आप अपनी दस्तक देने, अपनी धमक पहुंचाने के लिए जा रहे हैं। और आपको ऐसे कई नाम दिख जाएंगे कि जो इस चुनाव के अंदर धराशायी हो गए, जो राजनीति के बड़े घराने कहे जा सकते थे, जिनके बड़े चेहरे, बड़े नाम राजनीति के अंदर इस चुनाव में 2024 के चुनाव में धराशायी हुए। इन सब बातों को देखते हुए हरियाणा की जनता के अंदर जो संदेश पहुंचा वो हरियाणा के अंदर भारतीय जनता पार्टी की तीसरी बार सरकार बनवाने का एक, यानी कि बिना पर्ची बिना खर्ची की नौकरी का जो ऐसा एजेंडा चला, और इसके साथ साथ ट्रांसफर पॉलिसी, सरकारी कर्मचारियों को जो खासकर अध्यापकों को, टीचर्स को घर बैठे हुए अपना ऑनलाइन जा करके और उनको सेक्शन मिल जाना कि आप कहाँ जाना चाहते हैं और अपनी मनमर्जी का स्टेशन मिल जाना, ये हरियाणा के अंदर क्रांतिकारी बदलाव थे जिसका फायदा 2024 में भारतीय जनता पार्टी को मिला। आप इस बात से कितना सहमत हैं कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।